जितने भी BSSC अभियर्थियों जो काउंसलिंग करवा चुके हैं, उन लोगों ने मिलकर 25 मार्च को BSSC ओपीस में अंदोलन करने का तै किया है। और ये दो-तीन दिन पहले तै हुआ है और बहुत से परिक्षार्चों ने अभियर्चों ने मुझे भी फोन करके बताया और वाट्सब पर मेसेज भी किया कि 25 मार्च को अंदोलन करने आपका साथ चाहिए। तो हमने कहा कि भाई हम तो साथ हैं आप लोग के हमेशा और पहले भी फरवरी में भी हमने कहा था और ये डेट आप लोगों नहीं, BSSC अभी अर्चों नहीं तै किया है और आप लोगों नहीं 25 मार्च को आंदोलन करने करने ने लिया हम आप लोग के आंदोलन का समर्थन क को तो फिर यही होगा 6 अपरेल को कोट में शुरुवाई है पताने इस वीच में क्या होगा 30 मार्च को समी लोग सुबा 11 बजे पहुंचते हैं ब्ससी ओपिस तो सरकार पे और ब्ससी पे दबाब बनेगा और उसका असर क्या होगा कि ब्ससी जल से जल मेरिक लिष्ट जारी करेगी और फोट में भी जल से जल इस समस्या का जो समधान होना चाहिए उसका पूरास्ता ढूलेगी ब्ससी भी और अपनामा तायर करेगी और 6 अपरेल से पहले भी मेरिट लिस्ट जारी हो सकता है कोई भी छात्रीत में जो अंदुलन होता है जो छात्रीत से जुरा हुआ अंदुलन रहेगा उसमें दिलिप कुमार पीछे नहीं रहता है तो आप लोगोंने कहा मुझे आने के लिए तो मैं निस्तित रुप से आ रहा हूँ नमस्कार आप लाइप बिहार देख रहे हैं मैं हूँ करिस्मा ब्यस्सी प्रथम इंटर अस्तरिय बाहली जो की साड़े साथ सालों से विवादों में बनी हुई है विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी हो गई है लेकिन मेरिट लिस्ट जारी नहीं हो रहा है क्योंकि एंसेल का मुद्धा पटना हाई कोट में लटका हुआ है अब छात्र निता दिलिप उन अभ्यर्तियों के साथ आए हैं जिनकी काउंसलिंग हो गई है और वो अभ्यर्ती बिएससी ओफिस के पास जुद कर 25 मार्च को आंदोलन करने वाले हैं उनके साथ छात्र निता दिलिप भी है छात्र निता दिलिप ने इस मुद्धे पर अपनी बात को रखी है सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा नमस्कार दोस्तों मैं दिलिप कुमार दोस्तों बीएससी पर्थम इंटर अस्तर ये बहाली जो सारे साथ साल बाद भी अभी तक पूरी नहीं हुली है और अभी इसका मेरिक लिष्ट आना बागी है लेकिन बीएससी और नितीज सरकार दोरा जान बूज कर कोई ने कोई बहाना बना कर इस बहाली को लटका कर रखने की साजी स्रची जा रही है और आपनों देख रहे हैं कि New NCL के मुद्य पे जो पतना हाई कोट में केस चल रहा है उसको भी एक बहाना बना कर B.S.S.E. मेरिक लिष्ट जारी नहीं कर रही है जबकि समाने परशासन बिवाग और विधी बिवाग द्वाग द्वारा New NCL के मुद्य पे दिशा निर्देश दिया जा चुका है B.S.S.E. को तो अब केस का तो कोई मतलब ही नहीं रहता है जब दिशा निर्देश मिल चुका है सरकार के तरफ से B.S.E. को तब तो मेरिक लिष्ट जारी करने में कोई अपती B.S.E. को नहीं होना चाहिए निर्देश उनको समाने परसासन विभाग और विधी विभाग से मिल गया है इसलिए वो मेरिक लिष्ट जारी करने जा रही है तो मुझे नहीं लगता कि कोई पती जाहिर करेगी या कोट रोक लगाएगी भीयाग गार ले एकशी नहीं करें लेकिन आप तो उसकी भी नवबत नहीं आएगी चुकि जब समाने परशासन विभाग और विदी विभाग ने यानि कि बिहार सरकार ने B.S.S.E. को बिशाम निर्देश दे दिया है नियू N.C.L. के मुद्धे पे तो अब तो केस चलने का कोई इसू ही नहीं रहा कोई मुद्ध ही नहीं रा कि पटना है कोट में केस चले तो अब तो सबको चाहिए B.S.S.E. को चाहिए intervener जो है उसको चाहिए और जो Demoner है जो पहले केस किये तिया उन लोगों को सबको चाहिए कि केस वापस ले ले और B.S.E. को भी चाहिए कि पत्ना हाइकोट में जाके अपने तरब से वो हलप नामा दायर करे इन सब चीजों को लेकर और मेरिक्रिश्ट जारी कर दे तो जितने भी BSSC अवियर्थिये जो काउंसलिंग करवा चुके है उन लोगों ने मिलकर 25 मार्च को BSSC office में अंदोलन करने का तै किया है और ये दो-तीन दिन पहले तै हुआ है और बहुत से पर इक्षार्थियों ने अवियर्थियों ने मुझे भी फोन करके बताया और WhatsApp पे मेसेज भी किया कि 25 मार्च को अंदोलन कर रहे हैं आपका साथ चाहिए तो हमने कहा कि भाई हम तो साथ हैं आप लोग के हमेशा और पहले भी फरवरी में भी हमने कहा था मार्च में भी फर्स्ट विक में और होली से पहले भी बहुत से लोग फोन कर रहे थे कि क्या आंदोलन करेंगे तो आप साथ दीजिए हमने उस देख में भी फरवरी में भी कहा था कि आप लोग मेरिट लिस निकल वाने के लिए या कोई और भी मुद्धिपर जो सही मुद्धा हो उस पर आप आंदोलन कीजिएगा तो हमारा साथ हमेशा रहा है और हमेशा रहेगा लेकिन फरवरी में और मार्च पर्सट विक हम आप लोग के आंदोलन का समर्थन कर रहे हैं और 25 मार्च को हम भी आंदोलन में आएंगे सुबाए 11 बजे निश्टित रूप से हम भी वाम मौझूद रहेंगे तो ये आंदोलन आप लोग का है आपके हक और अधिकार की लगाई है अगर आप अभी मेरिट लिष्ट जारी करवाने के लिए 25 मार्च को तो फिर यही होगा 6 अपरेल को कोट में सुनवाई है पताने इस वीच में क्या होगा मालिजे कोई फिर से कोई डर्कुमेंट से लगा दिया या फिर हो सकता है किसी का ओकील अबसेंट हो जाए या जजज सहाब ही बिमार पर जाए या कुछ और ब्यात हो जाए तो फिर एक लंबा डेट दे दिया जाएगा तो फिर मेट लिस्ट जारी नहीं होगा है तारीक पर तारीक चलते रहेगा तो इसलिए जब आप लोगोंने डिसाइड कर लिया है कि 25 मार्च को अंदुलन करना है तो सभी लोग 25 मार्च को बिससी ओपीस सुब 12 बज़े पहुचते हैं BSSS Office तो सरकार पे और BSSS पे एक दबाब बनेगा और उसका असर क्या होगा कि BSSS जल सजल मेरिक लिस्ट जारी करेगी और Quote में भी जल से जल इस समस्या का जो समधान होना चाहिये उसका और रास्ता दुनेगी BSSS बी और रहला पनामा दायर करेग और 6 अपरेल से पहले भी में रिक्रिष्ट जारी हो सकता है गेंद अब BSSC के पाले में है तो BSSC पे दबाब बनाना जरूरी है और जब आप लोगोंने खुदी डिसाइड किया है तो आप लोग को तो आना ही चाहिए और 25 मार्च को सुभा एक 11 बजे BSSC ऑफिस जितने भी आप लोग BSSC अभी अर्थिये सभी लोग पहुंचिये मैं भी वहां पहुंच रहा हूँ सुभा एक 11 बजे और मैं आप लोग के साथ पहले भी था आभी भी हूँ और आगे भी आप लोग के साथ रहूँगा कोई भी छात रीत में जो अंदुलन होता है जो छात रीत से जुरा हुआ अंदुलन रहेगा उसमें दिलिप कुमार पीछे नहीं रहता है तो आप लोगों ने कहा मुझे आने के लिए तो मैं निसीत रूप से आ रहा हूँ पचीस मार्च को सुभाय जारा बजे और जो भी आप सी मतभेद आप लोगों में हो उसको भूला दीजिए और एक जूठो कर लड़ी जिस तरह कांसलिंग के लिए आप लोग और कांसलिंग से पहले कावे में मत जाइए और कोई भी ऐसा यूट्यूब चैनल हो जो छात्रों की एकता को तोरने का पढ़ियास करता हो कोई सद्यंत्र करता हो साजीज करता हो तो ऐसे यूट्यूब चैनल का आप लोग वहिसकार कीजिए अनसब्सक्राइब कीजिए क्योंकि मेरे लिए छात्र हीत सर्वो पड़ी है और कोई भी अगर छात्रों के साथ गद्दारी करेगा तो ऐसे लोगों को बरदास्त नहीं किया जाएगा बस आप लोग जितने भी BSSE अवियर्थी हैं आप लोग एक जुट रहिए और एक जुटो कर 25 मार्च को सुबह 11 बजे BSSE अवियर्थी आईए और मेरिट लिष्ट जारी करवाने की मांग को लेकर यह अंदोलन हो रहा है तो मेरिट लिष्ट की ही बात होगी सिर्फ और सिर्फ मेरिट लिष्ट की बात होगी तो आप लोग 25 मार्च को सुबह 11 बजे BSSE अवियर्थी निष्टित रूप से आईए और एक जुटो कर आईए और यह देखिए यहाँ पे BSSE अवियर्थी आपर आकर ऐसा नहीं कि तोरफोर करना है या कोई हिंसा करना है हम लोग उपदर भी तो है नहीं वहाँ पे आके सांती पूरवक BSSE के सचीव और अध्यक्ष से हम लोग को अपनी मांगों को रखना है जो आप लोग का डिमांड है उसको रखना है और BSSE क्या इस पे कर रही है क्या करना चाती है इन सब चीजों पे BSSE से हम लोग जबाब मांगेंगे तो आप लोग आईए और सांती पूरवक 25 मार्च को सुभाए 11 बजे निश्ची तुरुप से पहुँचिए और सांती पूरवक अंधूलन करना है ताकि BSSE मेरिट लिस्ट जल से जल जारी करे और आप भी देख रहे हैं कि BSSE का इतिहास है कि जब भी आप लोग आंधूलन करते हैं तभी कुछ आगे इस बहाली में कुछ आगे परकिरिया होती है तो अभी मेरिट लिस्ट जारी करवाने के लिए भी आंधूलन करना ही होगा और जहां तक New NCL, Old NCL की बात है तो मैं किसी के बिरोध में नहीं हूँ मैं तो कहा रहा हूँ कि Old NCL, New NCL Old Card Certificate, New Card Certificate Old New Computer दख्षता, ट्रैपिंग दश्थता Certificate सब को बानने कर दे BSSC क्योंकि यह 42 सारे 7 साल पहले की है तो मैं किसी का भी रोधी नहीं हूँ छात रीत में जो भी आंधूलन होगा मैं उसका समर्थल करता हूँ और आगे भी करूँगा तो आप लोगों से अंत्ता फिर यही आगरा कर रहा हूँ अपील कर रहा हूँ कि आप सभी लोग सारे मतवेद को भुला कर 25 मार्च को सुबह 11 बजे BSSC पहुंचिये और मेरिट लिस्ट जारी करवाने की मांग कीजिए धन्यवाद जयाहिए तो अपने सुना चात्र निता दलिप को उनका कहना है कि वो BSSC अब्यर्थियों के साथ है और 25 मार्च को अंदोलन होने वाला है BSSC आफिस के बाहर इसके लिए जो भी छात्रों की काउंसलिंग हो चुकी है उसको छात्र निता दलिप एकठा करने की बात कर रहे है अगर आपकी भी काउंसलिंग की प्रकिरिया पुरी हो गई है और मेरिट लिस्ट जारी नहीं हो रहा है तो 25 मार्च को BSSC आफिस पहुंचिये और अपनी बातों को रखिए बिहार से जड़ी हुई तमाम अपडेट के लिए आप देखते रहें लाइफ बिहार दनेवा अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नखिया हो